दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक fake loan app के बारे में बताऊंगा। इसका नाम है RupeeWay। अब जैसा आप स्क्रीन पे देख सकते हो, ये लोग union bank of india का लोगो एंड नाम यूज करके YouTube, Facebook as well as Instagram पे जो है एडवर्टीजमेंट चला रहे हैं। एंड अगर आप इनके एडवर्टीजमेंट पे क्लिक करोगे तो कोई RupeeWay नाम का कोई एप्लीकेशन प्ले स्टोर पे ओपन हो जाएगा, है ना। एंड ये एक टोटली fake loan app है। एंड आपको भूल से भी जो है दोस्तों इसका एप्लीकेशन अपने फ़ोन में डाउनलोड नहीं करना है, क्योंकि बहुत मुसीबत में आप पड़ जाओगे। तो ये लोग क्या करते हैं, कैसे स्कैम करते हैं, इसके बारे में जो है मैं आपको आज इस वीडियो में बताऊंगा। तो जैसा आपने देखा था कि वो जो union bank वाला एडवर्टीजमेंट है, मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ। जैसा अभी स्क्रीन पे देख सकते हो, ये जो union bank का लोगो एंड ये सारा कुछ पचास हज़ार लिख के ये जो एडवर्टीजमेंट ये लोग you know YouTube, Facebook and Instagram में चलाते हैं, तो उस एडवर्टीजमेंट पे अगर आप क्लिक करोगे तो ये प्ले स्टोर पे इनका जो एप्लीकेशन है यहाँ पे आप आ जाओगे, है ना। एंड जैसा मैंने आपको पहले भी बोला, आपको गलती से भी इसका एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं करना है अपने डिवाइस में। ये लोग क्या करते हैं दोस्तों कि ये लोग जो है आपके जो मजबूरी है उस चीज़ का गलत फ़ायदा उठाने के लिए बहुत अट्रैक्टिव टाइप के जो है एडवर्टीजमेंट्स ये लोग you know यहाँ वहाँ छोड़ते हैं, ताकि आपको लगे कि हाँ यार लोन मिल रहा है, बैंक से तो मिल नहीं रहा, चलो यहाँ से मिल रहा है, यहाँ से ले लेते हैं। तो आप जो है इसका एप्लीकेशन डाउनलोड कर लोगे, है ना। तो डाउनलोड करने के बाद जो है आप फंस जाओगे। ये लोग क्या करते हैं कि आपके फ़ोन पे साइन अप करने के टाइम पे अगर आपने इसका एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे ना, तो आपसे ये लोग साइन अप के टाइम पे मतलब सारे आपके फ़ोन के परमिशंस ले लेंगे। एंड जब हमें पैसों की ज़रूरत होता है ना दोस्तों, तो उस टाइम हम ये नहीं सोचेंगे कि यार एक लोन ऐप को मेरे microphone एक्सेस का क्या करना है, एक लोन एप्लीकेशन को मेरे कैमरे के एक्सेस का क्या करना है, मेरा स्टोरेज के एक्सेस का क्या करना है, मेरा जीपीएस लोकेशन के एक्सेस का क्या करना है, मेरे contacts का एक्सेस का क्या करना है। उस टाइम कोई ये नहीं सोचता, है ना। उस टाइम हमें चाहिए होता है पैसा, एंड वो जो नीडी वाला जो सिचुएशन हो जाता है हमारा, तो उस टाइम पे हम ये सारा चीज़ पे ध्यान नहीं देते एंड यहीं पे हम गलती कर बैठते हैं। तो इसीलिए मैं आपको बोल रहा था कि इसको आपको इंस्टॉल नहीं करना है। और एंड अगर आप इंस्टॉल कर लोगे ना, तो एक तो साइन अप के टाइम पे आपके फ़ोन से ये सारा एक्सेस ले लेगा, परमिशंस। उसके बाद आपके फ़ोन में जो भी डेटा है वो सारा जो है ये चुरा लेंगे, आपके फोटोज़, आपके videos, आपके contacts, है ना, ये सारा कुछ ये कैप्चर कर लेंगे। कैमरा और microphone का एक्सेस तो इन लोगों ने ले रखा है, है ना। तो आप अपने फ़ोन को रखे रहोगे, लेकिन you know मान लो कि आप अपने गर्लफ्रेंड या वाइफ के साथ हो, आप कुछ प्राइवेट बातें कर रहे हो, तो वो भी कैमरे मतलब ये जो इसका microphone है, microphone से इसने पिक कर लिया, है ना, एंड ये फिर आपके अगेंस्ट में रखे रहेंगे। अब इसमें जब आप लोन के लिए अप्लाई करोगे, ठीक है, मान लो कि आपने अगर पाँच हज़ार रुपये के लिए अप्लाई किया, है ना, तो ये लोग क्या करेंगे, आपको पंद्रह सौ या दो हज़ार भेज देंगे। बाकी का पैसा बोलेंगे कि ये चीज़ जो है आपका प्रोसेसिंग फ़ी है, ये है, वो है, ये सारा कुछ। एंड इनका जो लोन का जो प्रोसेस है ये काफ़ी ज़्यादा जो है you know convincing नहीं है। कन्विंसिंग नहीं है एज इन लाइक मतलब कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है, कोई मतलब इसमें कोई प्राइसिंग एंड ये सारा कुछ का कोई डिटेल्स ही नहीं होता है। आप लोन के लिए अप्लाई करोगे, चेक करने जाओगे एंड तुरंत आपके अकाउंट पे जो है ये लोग पैसा डाल देंगे। एंड उसके बाद फिर तीन से चार दिन बाद आपको बोलेंगे पूरे पैसे चुकाओ, है ना। यहाँ पे मैं कमेंट देख रहा था, यहाँ पे तो वैसे 4.4 स्टार का रेटिंग है, लेकिन आप कमेंट्स में देखना कि जो फाइव स्टार वाले रेटिंग है ये सब फर्जी पेड वाले रिव्यूज़ है, क्योंकि अगर आप पैसा खर्चा करोगे ना तो आज के डेट में पेड लाइक्स, पेड कमेंट्स, है ना, पेड सब्सक्राइबर्स सब मिल जाता है। ये कोई सैंडेनम सियोक्स ऐसा तो कोई इंडिया में नाम नहीं होता, है ना। खैर ये एम एम के एंटरप्राइज नाम से एक ये कमेंट पड़ा है जिसमें आप देख सकते हो कि किसी ने आठ हज़ार के लिए लोन बस चेक कर रहे थे, उनको तुरंत जो है बारह सौ रुपये ट्रांसफ़र हो गए। सोचो आठ हज़ार का लोन अप्लाई किया, बारह हज़ार मिला सिर्फ, और फिर इनसे कहते हैं कि तीन से चार दिनों में ये पैसे वापस करने के लिए, है ना। तो ये लोग बेसिकली दोस्तों लोन के नाम पे जो है extortion चलाते हैं, ठीक है। इनिशियली तो आपको फ़ोन करके परेशान करेंगे, बाद में फिर आपके you know contacts, आपके फोटोज़, ये सारा कुछ लेके आपके contacts को जो है गंदा गंदा मैसेज करेंगे, उनको कॉल करेंगे, उनको हैरस करेंगे, आपको हैरस करेंगे, है ना। तो ये सारा कुछ होता है दोस्तों। तो मैं आपको एक ही चीज़ रिकमेंड करूँगा, आपको गलती से भी ये जो RupeeWay एप्लीकेशन है ये डाउनलोड नहीं करना है अपने फ़ोन में, इंस्टॉल नहीं करना है, कोई भी डेटा आपको शेयर नहीं करना है, क्योंकि अगर आपने ऐसा कर दिया ना दोस्तों तो इतना बुरा फंसोगे कि कोई आपको इसमें से नहीं निकाल सकता। अब फिर से सुन लीजिए, एक बार अगर आपके फ़ोन में ये ऐप इंस्टॉल हो गया और आपने इसमें साइन अप कर लिया और सारे परमिशंस दे दिया तो आपका phone hack हो जाएगा, आपके फ़ोन के सारा डेटा जो है वो चला जाएगा और फिर आप फंस जाओगे। एंड अगर आपने इस ऐप को इंस्टॉल कर लिया है अपने फ़ोन में तो तुरंत ही अपने फ़ोन को फैक्ट्री रीसेट कीजिए, है ना। एंड आपके जितने भी contacts है एंड फेसबुक है एंड जो भी सोशल मीडिया आप चलाते हो वहाँ पे आप एक कॉमन मैसेज ब्रॉडकास्ट कीजिए कि आपका फ़ोन जो है हैक हो चुका है एंड अगर आपके नाम से जो है कोई आपको किसी को फ़ोन करे, मैसेज करे, है ना, तो उसे काइंडली इग्नोर कीजिए। ये जो फर्जी लोन एप्लीकेशंस होते हैं इनका काम करने का यही तरीका होता है। पहले एडवर्टीजमेंट डालेंगे कि यार बहुत आसानी से लोन मिल रहा है, फिर ये कहेंगे कि हमारा ऐप डाउनलोड कर लो। ऐप जब आप डाउनलोड करोगे एंड इंस्टॉल करोगे एंड उसके बाद जब आप साइन अप करोगे तो उस समय फ़ोन के सारे परमिशंस ये ले लेगा, उसके बाद आपके फ़ोन का सारा डेटा you know चुरा लेगा। उसके बाद आप अप्लाई करोगे पाँच हज़ार, आपको देंगे ये लोन एक हज़ार का, और फिर बोलेंगे बाकी का चार हज़ार हो गया आपका कोई प्रोसेसिंग फ़ी एंड कुछ कुछ। उसके बाद फिर आपको बोलेंगे दो से तीन दिन में पैसे वापस लाओ, है ना। और पैसे अगर वापस कर भी दोगे तो भी क्या गारंटी है कि आपको ब्लैकमेल नहीं करेंगे, क्योंकि आपका डेटा तो चोरी हो गया। कल को बोलेंगे पाँच हज़ार के जगह में बोलेंगे और पाँच हज़ार लाओ, नहीं तो मैं आपका फोटो लीक कर रहा हूँ, आपके ऑडियो क्लिप्स मेरे पास है तो वो हम internet पे लीक कर रहे हैं, है ना। तो इस तरीके से आप ब्लैकमेल हो सकते हो।
तो इन सारी चीज़ों का आपको ध्यान देना है। कभी भी अगर आपको लोन लेना है, हमेशा बैंक या कोई रजिस्टर्ड nbfc जो rbi के अंडर पे रजिस्टर्ड है, एज ए कंपनी इंडिया में रजिस्टर्ड है, वहाँ पे जा कर के लोन के लिए अप्लाई कीजिए। अगर आप एलिजिबल हो तो वहाँ पे लोन ले लीजिए। एंड अगर आपका सिबिल अच्छा नहीं है दोस्तों, तो कोई बैंक या कोई you know nbfc आपको लोन नहीं देगा, है ना, लोन मिल नहीं सकता आपको। तो ऐसे जो फालतू ऐप्स है वहाँ पे अपना टाइम वेस्ट मत कीजिए एंड अप, अपना जो पर्सनल सिक्योरिटी है एंड आपका जो पर्सनल डेटा है उसे रिस्क पे मत डालिए, है ना। अगर हो सके तो रिश्तेदार या दोस्त या कहीं से मांग के you know पैसे की ज़रूरत अगर हो तो ले लीजिए, अगर सिबिल स्कोर आपका सही नहीं है, लेकिन ऐसे फर्जी ऐप से दूर रहिए, है ना। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको हेल्पफुल लगा। एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो को हर जगह सबके साथ शेयर कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगा please give it a like, channel पे अगर नए हो तो subscribe. So yeah that will be all for now. I will see you in the next one. So तब तक के लिए stay safe, take care, bye bye.